Jay Ram Ji की। आज का दिन बहुत शुभ है और इस दिन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं और ये big breaking news खासकर Delhi Judicial Service के जो एस्पिरेंट्स हैं, जो कैंडिडेट हैं, जो उनकी तैयारी कर रहे हैं, ये पार्ट टू है। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन भी यूट्यूब पे अपलोड किया है। उसमें ये कहा गया है कि जिस किसी भी स्टूडेंट ने Djs का प्रीलिम्स दिया है उन्हें हमारी तरफ से foundation course free of cost दिया जाएगा। और ये पार्ट टू उसी का कंटिन्यूएशन है और इसमें हम लोग कुछ डिटेल्स में बातें करेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा। राम जी की कृपा बनी रहे हम सबों पे, आप पे भी बनी रहे, हम लोगों पे भी बनी रहे और ये जो सपना है हम लोगों का साकार हो, कामयाबी मिले, मंजिल हासिल हो। आज पूरे देश में काफ़ी हर्ष का माहौल है, हर तरफ सब कुछ राममय ही दिख रहा है। हम लोग भी रामलला के दर्शन इस बार तो नहीं जा सके, लेकिन बाद में ज़रूर जाएंगे, ज़रूर दर्शन करेंगे। इस बार काफ़ी भीड़ है, अभी थोड़े दिनों के बाद जाएंगे। अब देखिए, अब ये अध्यात्म और धर्म ये आपके व्यक्तिगत आस्था का सवाल है, मैं मानता हूँ, मुझे अच्छा लगता है। आइए हम लोग सिलेबस की बात करें। रिजल्ट प्रीलिम्स का भी नहीं निकला है, निकलने वाला है। देखिए, हर एग्जाम की कुछ न कुछ स्ट्रेटजी होती है, प्लानिंग आवश्यकता अनुसार चेंज होती रहती है। तो आप ये देखेंगे मेंस में आपके चार पेपर हैं, general legal knowledge and language 250 marks का। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, देखिए जनरल लीगल नॉलेज ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, थोड़ा सा आप करेंगे तो इसमें बहुत शानदार नंबर आपके आ सकते हैं। और ख़ासकर जो लैंग्वेज पेपर है 150 मार्क्स का, आप देखिए लैंग्वेज पेपर में कुछ खास नहीं है। कहने का मतलब है कि if you work hard, if you give some time, if you move strategically, if you go plan wise, then it is the most easiest job because there is nothing much required to be done into the language paper. You see, uh, language paper का मैं ये पढ़ के आपको सुना रहा हूँ। Essay, translation and précis writing, this is to test the candidate's knowledge and power of expression in English. Credit will be given both for substance and expression. Conversely, deduction will be made for bad expression, faults of grammar and misuse of word, etc. There will be two passages for translation, one in English which will be required to be translated into Hindi in Devanagari script, and the second passage in Hindi in Devanagari script shall be required to be translated into English. मेरे कहने का मतलब है कि ये देखिए, ये जो आपका खासकर ये हंड्रेड मार्क्स का जो लीगल नॉलेज का पेपर है, इसके बाद बहुत ज़्यादा इसमें नहीं रहता, कुछ गिने चुने कुछ केसेज हैं। इसमें हंड्रेड में आपको काफ़ी शानदार नंबर आ सकते हैं, नाइन्टी तक नंबर आ सकते हैं। बच गया ये वन फिफ्टी मार्क्स का पेपर, तो इसमें भी आपको वन ट्वेंटी प्लस तक मार्क्स आ सकते हैं। थोड़ा सा मेहनत करने की ज़रूरत है इसमें, प्लान वाइज, सीक्वेंस वाइज। अमूमन मैं देखता हूँ कि अब बच्चे लोग इन चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं। जुडिशियल अफसर का एग्ज़ाम है, ठीक है, सही बात है, लॉ पेपर पे फोकस करें, लेकिन लॉ पेपर के साथ साथ अगर आपने ये लैंग्वेज पेपर जो आपका और जनरल लीगल नॉलेज का है, जो आपका general legal knowledge and language, अगर इस पार्ट को आपने इग्नोर कर दिया तो देखिए ये 250 मार्क्स का, तो इसको इग्नोर करना समझदारी कभी भी नहीं हो सकती। दूसरा, आप देखिए 150 मार्क्स का लैंग्वेज पेपर, ये मार्क्स कहीं भी नहीं जाने, आपको मिलना ही मिलना है। आप ये देखिए सिविल लॉ में इतने सारे सब्जेक्ट हैं, अब सिविल लॉ में आप क्या नंबर लेके आएंगे, आपकी तैयारी कैसी है, काफ़ी चुनौतीपूर्ण काम है। आपको अगर तैयारी बहुत अच्छी है फिर किस तरह से आप लिख पाते हैं, नहीं लिख पाते। ये 200 मार्क्स का, सिविल लॉ 2 भी 200 मार्क्स का, इसमें आप कितने नंबर लेके आ पाएंगे। क्रिमिनल लॉ भी 200 मार्क्स का, कितने नंबर लेके आ पाएंगे, ये कह पाना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन लैंग्वेज पेपर में आप थोड़ी सी मेहनत करें तो आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं। अब देखिए सिविल लॉ में आपका Indian contract act, sale of goods, TP act, SRA, Hindu law, Mohammedan law, DRC, Delhi rent control, law of tort, NDMC act, MCD act and commercial court act, ये आप देख लेंगे जो भी आपके सिलेबस में है। और इसी तरह से लॉ पेपर 2 के सब्जेक्ट क्रिमिनल लॉ, जो big breaking news जो हम लोगों ने कहा है, जो उसकी बात है, तो हम लोग अब आ जाते हैं। जो भी बच्चे जब पीटी का रिजल्ट निकलेगा, हम लोग तो अभी से ही जिन्होंने पीटी दिया है उन्हें मेंस के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। इस बार the big breaking news is कि Djs का मेंस हम लोग totally free of cost, hundred percent free of cost इस बार हम लोगों ने प्लान किया है देने का, ये डिसाइड हो चुका है। स्टूडेंट्स को ये फैसिलिटी मिले, उनका सपना साकार हो। हमारे फ्री सर्विसेज से कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं है जिसे आपत्ति हो, लेकिन अगर मैं कोई कोर्स हंड्रेड परसेंट फ्री दे रहा हूँ तो कुछ लोगों को आपत्ति हो सकती है। आप समझ सकते हैं कि वो कौन से लोग हैं जिन्हें फ्री कोर्सेज से आपत्ति हो सकती है। मैं आगे इस पे कुछ नहीं बोलूँगा। तो आ, हमारे यहाँ जो अब फाउंडेशन कोर्स हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। हमारे फाउंडेशन कोर्स में टाइमिंग आपका five P M to nine thirty P M. इस टाइमिंग में हम लोग दो तीन सब्जेक्ट कवर करते हैं, वो सारा आपको बताया जाएगा। प्लस हम लोग जो पढ़ाते हैं उसी टॉपिक से two questions daily PT purpose से, मतलब पीटी पर्पस कहने का मतलब कि ऐसे रूटीन में वो चलता रहता है। आ, हमारे पीटी वाले क्वेश्चंस भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, बेशक आप मेंस क्यों ना दे रहे हैं, इंटरव्यू क्यों ना दे रहे हैं। टू क्वेश्चन एमसीक्यू फॉर्मेट में टू क्वेश्चंस मेंस के लिए और टू क्वेश्चंस इंटरव्यू के लिए। ये हम लोग हर रोज जो टॉपिक पढ़ाया गया उसी से फ्रेम करते हैं। कहने का मतलब कि उसी टॉपिक से पीटी, मेंस एंड इंटरव्यू अलग अलग वेरिएशंस के साथ क्वेश्चंस रहते हैं। प्लस हम लोग फाउंडेशन कोर्स में हर रोज अलग से हंड्रेड एमसीक्यूज देते हैं अपने स्टूडेंट्स को, स्टडी मटेरियल वगैरह, स्टडी मटेरियल तो खैर हर कोई देता है, तो ये सारी चीज़ें देते हैं। पॉइंट इज दिस कि अब जैसे मान लीजिए ये हंड्रेड परसेंट फ्री कोर्स है, इसका एक रुपया भी चार्ज नहीं है, ये आपको हमारी तरफ से दिया जा रहा है एक स्कीम के तहत। आप इसका लाभ उठाएं, आपको इसका फायदा हो, आपका सपना साकार हो।
हम लोगों का एक छोटा सा संकल्प है कि education का commercialisation नहीं होना चाहिए, तो कुछ बैचेज हमारे फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ पेड भी हैं। समय समय पे हम लोग हर तरह की फैसिलिटीज अपने स्टूडेंट्स को दिया करते हैं। इस बार हम लोगों ने Bihar APO का पीटी मेंस और इंटरव्यू, Bihar APO का अभी थोड़े दिन पहले रिजल्ट निकला, तो इसका हम लोगों ने पीटी, मेंस और इंटरव्यू ये तीनों फ्री ऑफ कॉस्ट दिया था। हम लोगों का रिजल्ट आप देखेंगे हमारे ही चैनल पे, CLC का जादू चल गया, 66 आउट ऑफ 101 ऑफिशियल रिजल्ट। ये रिजल्ट उन बच्चे लोगों का जिन्होंने बाकायदा हमारे यहाँ एडमिशन लिया, क्लासेज करी, उनको गाइडेंस दी गई। कुछ बदकिस्मती से हमारी फाइलें डिलीट हो गई थी। हमारा ये रिजल्ट सिक्स ओरिजिनल रिजल्ट है 66 से काफ़ी ज़्यादा है। हम उस रिजल्ट को क्लेम नहीं करते क्योंकि वो फाइलें डिलीट हो गई, हम लोगों ने कुछ मापदंड अपना बना रखा है। चलिए 66 ही सही, इनके तमाम रिकॉर्ड्स हमारे पास जो उन्होंने क्लासेज करी उसकी वीडियो क्लिप्स से लेके तमाम बहुत तरह के जो क्वेश्चन आंसर, बहुत बहुत सारी चीज़ें एविडेंस के तौर पे, तो आप वीडियो देखिएगा, यूट्यूब पे भी है। तो मैं ये भी साथ में कहना चाह रहा हूँ कि ये जो 66 रिजल्ट हुआ किसी की मेहरबानी से नहीं हुआ। दिवाली, दशहरा, छठ एक दिन भी छुट्टी न हुई, नहीं हुई, क्लासेस नॉन स्टॉप चलती रही। सफलता का मूल मंत्र मेहनत तो आप करें ही, लेकिन रेगुलर तरीके से, कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। अब ये नहीं कि दो महीने तो आप खूब पढ़ रहे हैं, दस घंटे पंद्रह घंटे पढ़ रहे हैं, और दो महीने बिल्कुल ही आपने तिलांजलि दे दी, कोई दूर तक मतलब नहीं, कुछ नहीं पढ़ना। तो आप जब भी पढ़ें एक टेम्पो बनाते हुए, कंसिस्टेंसी बनाते हुए, कामयाबी अवश्य मिलेगी। राम जी की कृपा होनी चाहिए, हर किसी को मिलेगी। तो इस ऑफर का आप लोग लाभ उठाइए। अगर आप कैंडिडेट हैं, Djs का पीटी दिया है, तो आप अभी से जुट जाइए, आपको फाउंडेशन कोर्स मिलेगा। पीटी का रिजल्ट निकलने के बाद हम लोग प्रोफेशनल कोर्सेज स्टार्ट करेंगे मेंस के लिए। मेंस Djs का पूरी तरह से along with question answer writing totally free of cost है। देखिए मेंस के बारे में एक थोड़ी दहशत सी हो जाती है कि मैं जानता तो हूँ, आंसर नहीं लिख पाता। I know I understand the topic but I am not capable to write effectively. अब सवाल ये पैदा होता है कि आप किस तरह से टॉपिक को जानते हैं कि दो चार लाइनें नहीं लिख सकते। आपने कैसी पढ़ाई करी है कि उस टॉपिक पे आप एक दो लाइन नहीं बोल सकते। आप मेरी बातों पे ध्यान दीजिएगा। मैं नहीं समझता कि अगर आपने ठीक से पढ़ाई करी है तो लिखने में दिक्कत होगी। और हम लोग उसी के लिए हर रोज दो दो क्वेश्चन मेंस का करवाते हैं। वीकली टेस्ट, हमारे यहाँ तमाम सारे test facilities, DTS, DTS is daily test series, STS super test series, WTS weekly test series, ऐसे तमाम कई तरह के हमारे पास टेस्ट सीरीज हैं जो रेगुलर हम चलाते रहते हैं फाउंडेशन बैचेज में। देखिए, मेंस आंसर राइटिंग बहुत आसान है। झूठ मूठ का एक खौफ का माहौल, एक डर का माहौल क्रिएट कर दिया गया है। आप डरे नहीं, आप धैर्य से काम लें। मेंस का सिर्फ आपका इतना सा टारगेट है कि आपसे फ्यू क्वेश्चंस मेंस में लिखने हैं। इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको लीगली करेक्ट और रेलिवेंट लिखना है। लीगली, लीगली करेक्ट और जो आंसर है वो आपका रेलिवेंट होना चाहिए। इससे ज़्यादा मेंस नहीं कुछ होता। तो चलिए आप हमारे साथ जुड़िए, अपने सपने को साकार कीजिए। राम जी की कृपा बनी रहे आप पे भी, हम लोगों पे भी। ये मिशन सफल हो, रिजल्ट निकलने वाला है। अगर आपने Djs का प्रीलिम्स दिया है तो ज़रूर हमारे साथ जुड़िए, और अगर आपने नहीं दिया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हर ज़रूरतमंद स्टूडेंट तक पहुंचा दीजिए। और इस तरह की स्कीम हम हमेशा स्टूडेंट्स के वेलफेयर के लिए लेके आते रहते हैं। अगर इस तरह की कोई अनाउंसमेंट, कोई न्यूज आप चाहते हैं कि सबसे पहले आपको मिले तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की वीडियो जब कभी हम शूट करें तो ये वीडियो सबसे पहले आपको मिले। इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होता है। जय राम जी की। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching. See you again. Till then, bye bye.